प्रदीप अपना बैग पैक करके जल्दी से अपनी कोचिंग से बाहर भाग रहा था। वो कोचिंग से बाहर निकल जाता है और अपनी बाइक स्टार्ट करने लगता है, लेकिन काफी सारी किक लगाने के बाद भी उसकी बाइक स्टार्ट नहीं हो रही थी। प्रदीप गुस्से में कहता है,
अरे जल्दी स्टार्ट हो जा यार, क्या दिक्कत है तुझे?
तभी वहां पर पुलिस की गाड़ी आकर रुकती है। कमला भी वहीं पास में ठेले वाले से सब्जी ले रही थी।
अरे देविका मैम आ रही हैं।
कौन है देविका?
अरे यहाँ की इंस्पेक्टर हैं ये तो, सब जानते हैं इनको तो।
और तभी एंट्री होती है इंस्पेक्टर देविका की। वो अपनी वर्दी में अपनी गाड़ी से बाहर निकलती है और प्रदीप को देखकर तुरंत उसके पास आकर उसका कॉलर पकड़ लेती है। इतनी जल्दी में कहाँ जा रहे हो प्रदीप जी?
आप ऐसे ही भीड़ में मेरा कॉलर नहीं पकड़ सकती हैं। आखिर मैंने क्या गुनाह किया है?
अच्छा, तो ये भी मुझे ही बताना पड़ेगा। पूजा को धोखा देकर तुम दूसरी शादी कर रहे हो।
हाँ तो ये कोई क्राइम नहीं है।
तुमने एक बार भी उसके बारे में नहीं सोचा? तुम्हें पता है उसने अपनी जान लेने की भी कोशिश की थी।
फिर इसमें मेरी क्या गलती है? मैंने उसे बहुत समझाया था कि हमारी शादी नहीं हो सकती है।
एक लड़की अपनी जान लेने की कोशिश करती है, वो भी तुम्हारी वजह से, और तुम कहते हो कि तुमने क्या किया। तभी पीछे से इंस्पेक्टर देविका की सौतेली बहन पूजा भी वहां आ जाती है और गुस्से में प्रदीप को थप्पड़ मारने लगती है, लेकिन प्रदीप उसका हाथ पकड़ लेता है।
पागल हो गई हो क्या? दूर हटो, छोड़ूंगा नहीं मैं तुम दोनों को।
पहले तो तुम मुझसे बचकर दिखाना, चलो थाने। और देविका इसके बाद प्रदीप को थाने में ले जाकर उसे हवालात में बंद कर देती है। दरअसल प्रदीप पूजा का एक्स बॉयफ्रेंड है। पूजा प्रदीप से शादी करना चाहती थी, लेकिन प्रदीप को इसी बीच किसी अमीर घर से रिश्ता आया, तो अपनी मम्मी पापा के कहने पर उसने उस रिश्ते के लिए हाँ कह दी थी। मैंने तो तुझे पहले ही समझाया था पूजा कि प्रदीप अच्छा लड़का नहीं है, उसकी बुरी हरकतें तो पहले से ही उजागर हो रही थी। हाँ दीदी, सही कहती हैं आप, आपकी बात ना सुनकर मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी। खैर छोड़, चल घर चलते हैं। इसके बाद दोनों घर चले जाते हैं। राजेश हॉल में ही बैठा था। राजेश देविका के सौतेले पिता हैं। वो हमेशा से ही देविका को नापसंद करते हैं।
अरे आ गई पूजा बेटी, देखो तो मेरी बेटी का क्या हाल हो गया है।
आप चिंता मत करिए पापा, मैंने प्रदीप को अच्छा सबक सिखाया है।
तुम अभी बीच में कुछ भी मत बोलो, मैं पहले से ही बहुत परेशान हूँ।
और राजेश अपनी बेटी को लेकर उसके कमरे में चला जाता है। तभी देविका की माँ माया किचन से बाहर आती है। बेटा, सब ठीक है ना बेटी? कहा माँ, कुछ सही नहीं है। और उसके बाद देविका सारी बात अपनी माँ को बताती है कि किस तरह उसने प्रदीप को अरेस्ट किया। कुछ दिन बाद तभी कमला उनके घर आती है, जो कि माया के नए पड़ोसी हैं। कमला के साथ उसकी बहन माधुरी भी थी। माया उनका स्वागत करती है। बहन जी, करीब दस दिन पहले ही यहाँ पर शिफ्ट हुए हैं, नए पड़ोसी हैं आपके? हाँ, हमने देखा था आपको यहाँ शिफ्ट होते, बस मिलना नहीं हुआ इतने दिन। अच्छा हुआ जो आप आ गईं। हाँ जी, असल में मुझे आपसे कुछ बात करनी थी माया जी। हाँ हाँ, बोलिए बोलिए।
वैसे मैंने आपकी इंस्पेक्टर बेटी देविका को बाजार में देखा था, एक गुंडे को पकड़ा था। भाई मैं तो उसकी बड़ी फैन हो गई हूँ। अच्छा? <laughs> वो तो है, मेरी बेटी है ही ऐसी।
अरे माया, तारीफों के पुल बांधना बंद भी करो।
वहीं कमला तो देविका की तारीफ करते करते रुक नहीं रही थी, लेकिन ये सब देखकर राजेश को बड़ी जलन हो रही थी।
अच्छा तो आप किसी काम से यहाँ पर आई थी?
हाँ भाई साहब, काम तो है, लेकिन बहुत अच्छा काम है, बस आप दोनों की ही हाँ हो जाए। वो दरअसल बात यह है कि मेरे दो बेटे हैं, एक बेटा अमेरिका में नौकरी कर रहा है, एक महीने बाद वो यहाँ पर ही सेटल हो जाएगा, और एक छोटा बेटा है जो कि टॉप इंटरनेशनल कंपनी में काम करता है। सुना है आपकी दो बेटियां हैं, तो सोचा कि क्यों ना पड़ोसी होने का ये रिश्ता बदल लिया जाए। हाँ, और बहन जी पैसों की भी कोई कमी नहीं है इनके पास, ये काफी अमीर है, काफी जगह जमीन और जायदाद है इनके पास। कमला की ये बात सुनकर तो राजेश का दिल गार्डन गार्डन हो जाता है।
हाँ हाँ क्यों नहीं, जैसे आपका बेटा अमेरिका से लौट आए तो दोनों बेटों को भी ले आना आप।
हाँ, मैं भी यही कह रही थी, फिर बढ़ा लेंगे आगे बात। कमला, माधुरी और माया सभी बहुत खुश हो जाते हैं। उसी दिन शाम को दोनों बेटियों की शादी की बात पता चलती है। लेकिन माँ, मुझे अभी शादी नहीं करनी है।
उम्र निकलती जा रही है, अब तो तुम्हें सब कुछ मिल ही गया है, तो शादी करने में क्या बुराई है भला।
लेकिन पापा इतनी जल्दी?
अरे लेकिन वेकिन कुछ नहीं, वो लोग काफी अमीर हैं, तुम दोनों की लाइफ सेट है, समझी या नहीं? समझाओ माया, मैं इससे माथा नहीं मार सकता।
हाँ बेटा, एक बार लड़का देखने में क्या बुराई है, पापा ठीक कह रहे हैं। दोनों पति पत्नी अपनी बेटियों को समझाते हैं। आखिर दोनों बेटियां शादी के लिए तैयार हो जाती है और एक महीने बाद दोनों लड़के उन्हें देखने के लिए आते हैं।
मुझे देविका पसंद है।
तुम बताओ रणवीर बेटा, कैसी लगी पूजा? रणवीर थोड़ा खोया हुआ था, तभी कमला उसका कंधा पकड़ती है। बोलो बेटा, पूजा कैसी लगी तुझे?
क्या? ओ हाँ, मुझे भी पसंद है पूजा।
वाह, चलो मुंह मीठा करो सब लोग।
अरे मेरी बड़ी बहू तो सर्विस वाली बहू है। <laughs> ये सुनकर राजेश मुंह बनाता है। सभी लोग बहुत खुश हैं, लेकिन वहीं रणवीर थोड़ा अजीब बिहेव कर रहा था। देविका ये बात नोटिस कर लेती है। ये रणवीर को क्या हुआ है? अरे देविका, वो आज ना रणवीर का सुबह से तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए वो ऐसा कर रहा है। तुम बुरा मत मानना देविका, ठीक है? ओ अच्छा, ठीक है। तो कुछ महीनों के बाद दोनों की शादी हो जाती है। दोनों बेटियां अपने ससुराल में आ जाती हैं। अरे दीदी, मुझे ना दस हजार रुपए चाहिए थे, बहुत जरूरी है। अरे दस हजार रुपए किसके लिए चाहिए तुझे माधुरी? अरे दीदी, मेरा चेहरा देखो कैसा हो गया, मुझे थोड़ा फेशियल करवाना है और अपने बाल भी ठीक करवा लेती हूँ। अरे लेकिन अभी मेरे पास इतने पैसे नहीं है, मैं नहीं दे सकती। अरे दीदी, आप कैसी बात करते हो, अगर तुम्हारे पास नहीं है तो क्या हुआ, तुम्हारी सर्विस वाली बहू के पास तो है ना। और वैसे भी मैं आपकी इकलौती बहन हूँ, तो आप इतना तो मेरे लिए कर ही सकती हो। अरे लेकिन वो तो नई नई बहू है, उसे थोड़ी ना लूंगी। अरे लेकिन वेकिन मत करो, आपको तो भगवान का शुक्रिया अदा करना चाहिए। किस बात का? जो आपको इतनी पैसे कमाने वाली सर्विस वाली बहू मिली है। अरे उसका फायदा उठाओ, फायदा। <laughs> हम्म बात तो सही है। और इस तरह माधुरी अपनी बहन को बातों में फंसा रही थी और कमला फंस रही थी। तो शाम को जब देविका घर आती है तो कमला उससे दस हज़ार रूपए मांग लेती है। बेटा, है तो दे देना, वरना कोई बात नहीं। हाँ मम्मी जी, कोई दिक्कत नहीं है, पैसे रखे हैं मेरे पास। देविका अपनी सास को पैसे लाकर दे देती है। कुछ दिनों के बाद इंस्पेक्टर देविका थाने में बैठी हुई थी कि तभी उसके पास कांस्टेबल की कॉल आती है। ओके, मैं अभी आ रही हूँ। देविका एक पब्लिक प्लेस पर पहुँच जाती है तो उसे बहुत बड़ा झटका लगता है। वहाँ पर उसका देवर रणवीर था और एक लड़का था जिसकी खूब पिटाई की गई थी। एक कांस्टेबल ने रणवीर का कॉलर पकड़ा हुआ है।
ये देखिए मैम, इसने यहाँ पर क्या किया है? इसने बेवजह इस लड़के की पिटाई कर दी है। इसका कितना खून बहा है।
इसका तो मैं खून पी जाऊँ।
तभी रणवीर उस लड़के को फिर से मारने के लिए आगे बढ़ता है। रुकिए, ये क्या कर रहे हैं? चलिए थाने। क्योंकि रणवीर उसका देवर था तो वो कुछ कर भी नहीं सकती थी। इज़्ज़त बचाने के लिए वो उसको थाने में अपने केबिन में ले आती है। देवर जी, आप ये क्या कर रहे हैं? अभी अभी आपकी नई नई शादी हुई है और अभी से ऐसी हरकतें? आपने एक बार भी पूजा के बारे में नहीं सोचा?
आपको पता भी है कि मैंने उस लड़के को क्यों मारा था? वो मुझसे बेवजह लड़ाई कर रहा था। उसको सबक सिखाने के लिए मुझे करना पड़ा।
आपकी वजह से मुझे कितनी दिक्कत हो सकती है। मैं कोई एक्शन भी कैसे लूँ आप पर? देविका रणवीर को बहुत समझाती है, लेकिन रणवीर को उसकी बात सुन ही नहीं रही थी। देखिए देवर जी, मैंने आज तो आपको बचा लिया, लेकिन मैं बाद की गारंटी नहीं ले सकती। प्लीज़, दोबारा ऐसा मत करिएगा। और वो थोड़ी बहुत जाँच पड़ताल करके उसे छोड़ देती है। शाम को जब देविका घर पहुँचती है तो काफ़ी परेशान दिखाई देती है, लेकिन वो किसी को कुछ नहीं बताती है।
आओ, खाना खा लो देविका।
नहीं, मैं आराम करना चाहती हूँ।
हाँ मुझे पता है कि तुम बहुत थक गई हो, लेकिन पहले खाना खा लो, फिर आराम करना।
अच्छा ठीक है, चलिए। वहीं डाइनिंग रूम में खाना खाते समय देविका देखती है कि रणवीर अभी तक घर नहीं आया है। पूजा, देवर जी कहाँ हैं? पता नहीं दीदी, घर ही नहीं आए अभी तक। न जाने कहाँ रहते हैं आजकल। तुमने कॉल की क्या? हाँ बोले लेट आऊँगा। तभी देविका परेशान हो जाती है। अगले दिन जब देविका अपने पुलिस की गाड़ी में बैठकर किसी काम से जा रही थी, तभी उसे कुछ ऐसा दिखता है जिसे देखकर उसके होश उड़ जाते हैं और उसे काफ़ी टेंशन होने लगती है। देविका खुद से कहती है, हे भगवान, ये क्या हो रहा है? नहीं, ये नहीं होना चाहिए। देविका देखती है कि उसका देवर चार लोगों के साथ बैठकर ताश के पत्ते खेल रहा है। देविका गाड़ी रोककर उसके पास जाती है और गुस्से से बोलती है, देवर जी, आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? और उस दिन मैंने आपको समझाया था ना, आप फिर भी ऐसी हरकतें क्यों कर रहे हैं?
अरे भाभी, आप चिंता मत करो, मैं तो बस ऐसे ही एंजॉयमेंट कर रहा था।
एंजॉयमेंट करने के लिए बहुत सारी चीज़ें होती है देवर जी, लेकिन आप ये सब क्या कर रहे हैं? उठो, जल्दी से घर चलिए। लेकिन रणवीर नहीं मानता है, बल्कि उल्टा देविका को ही समझाने लगता है। बहुत बोलने पर भी रणवीर नहीं मानता। मुझे यकीन नहीं हो रहा देवर जी कि आप ऐसे हैं।
भाभी, प्लीज़, जाइए आप।
ठीक है, मैं जा रही हूँ, लेकिन आप समय पर घर आ जाइएगा। वहीं देविका जब अपनी गाड़ी में बैठकर वापस घर आ रही थी, लेकिन वो अपनी बहन और अपने देवर के बारे में ही सोचे जा रही थी। घर पहुंचते ही कमला देखती है कि देविका परेशान है। क्या हुआ बेटा, तुमने आज लेट कर दिया? तुम्हें याद है ना, तुमने कहा था कि तुम मेरे साथ बाजार चलोगी? हाँ मम्मी जी, सब याद है। क्या हुआ बेटा, थोड़ी परेशान लग रही हो? नहीं, मैं ठीक हूँ मम्मी जी, वो थोड़ा काम आ गया था तो इसीलिए मैं जल्दी नहीं आ पाई। सॉरी, आपको बुरा लग रहा होगा ना? अरे नहीं नहीं बेटा, तुम तो सर्विस वाली बहू हो, जाहिर सी बात है थोड़ा तो टाइम लोगी ही ना। अच्छा तो अब चलें बाजार? वो mummy ji I am sorry, आज मैं नहीं जा पाऊंगी, पता नहीं क्यों बहुत थकान लग रही है। अच्छा चलो ठीक है बेटा, कोई बात नहीं, फिर तुम आराम कर लो। देविका वहां से अपने कमरे में चली जाती है। तभी माधुरी कमला के पास आती है। क्या हुआ दीदी, तुम्हारी सर्विस वाली बहू ने तो तुम्हें धोखा दे दिया। <laughs> अरे कैसी बातें कर रही हो?
सही तो कह रही है, इस महारानी के तो अभी से नाटक शुरू हो गए हैं।
अरे वाह दीदी, अगर मैं ऐसा करती तो तुम गुस्सा हो जाती। अब भाई तुम्हारी बहू तो सर्विस वाली बहू है, इसीलिए तुम थोड़ी ना कह पाओगे उसे कुछ।
एक तो बाजार जाने के लिए लेट आई है और ऊपर से तुम्हें भी मना कर दिया। क्या हो गया कमला तुम्हें?
अरे कोई बात नहीं जी, चलता है ये सब तो। देख लो, तुम्हारी तो कोई इज्जत ही नहीं है। हम्म।
अभी तो शुरुआत ही हुई है, आगे देखो क्या क्या होता है।
इन दोनों की बातें सुनकर कमला को थोड़ा बुरा लग रहा था। तो रात के वक्त देविका अपनी बहन पूजा से अकेले में बात करने गई। ये बता पूजा, रणवीर का बिहेवियर तेरे साथ कैसा चल रहा है? बिहेवियर अच्छा ही है दीदी। क्यों, क्या हुआ? अरे कुछ नहीं, वो बस ऐसे ही। दीदी, रणवीर जी तो बहुत अच्छे हैं, वो मुझसे बहुत प्यार करते हैं। हम्म, ये तो है। देविका रणवीर के बारे में पूजा को कुछ नहीं बता रही थी, क्योंकि वो उसका दिल नहीं तोड़ना चाहती थी, लेकिन वो ठान लेती है कि वो रणवीर को सुधार कर ही रहेगी। कुछ दिन बाद सभी लोग बैठकर सुबह का नाश्ता कर रहे थे।
देविका सुनो, मैंने थाईलैंड की अपने दोनों की टिकट बुक करवाई है। छह दिन बाद हम लोग थाईलैंड जा रहे हैं, तो अपनी पैकिंग शुरू कर देना और छुट्टी भी ले लेना।
लेकिन राम, वो आपने ये सब मुझे पहले क्यों नहीं बताया?
अरे देविका, मैं तो बस तुम्हें सरप्राइज देना चाहता था।
अरे लेकिन सरप्राइज के चक्कर में गड़बड़ हो गई ना, इस टाइम तो मुझे बिल्कुल भी छुट्टी नहीं मिल सकती है।
पर क्यों?
ड्यूटी ही ऐसी है और मुझे कुछ दिन के लिए हरियाणा भी जाना पड़ेगा। I am very very sorry Ram. तभी देविका को कॉल आता है और वो बात करके राम से कहती है। माधुरी और कमला भी वहां आ जाते हैं। देखा, ये होता है। अब मुझे चलना होगा, मुझे सर का कॉल आया है, उन्होंने कहा है कि जरा सी भी देर नहीं होनी चाहिए।
अच्छा ठीक है, तुम जाओ।
माधुरी कमला की तरफ देखकर मुंह बनाती है। कुछ देर बाद माधुरी और कमला साथ बैठी थी। कमला दीदी, आपकी सर्विस वाली बहू को उसके सर का बड़ा कॉल आता है, और तो और हनीमून के लिए भी मना कर दिया। देखिए ना, राम का चेहरा कितना उतर गया था आज। तू सही कहती है बहना, आज शाम को मैं उससे इस बारे में पूछूंगी।
और माधुरी न जाने क्या क्या कहकर कमला के कान भरने लग जाती है। शाम के वक्त जैसे ही देविका घर आती है, कमला उसके पास जाती है। आ गई देविका? हाँ मम्मी जी। अच्छा, तुम्हारे सर का नाम क्या है, वो जो कॉल आती रहती है? देवेंद्र चोपड़ा। क्यों मम्मी जी? ऐसे ही पूछा। क्यों, मैं पूछ नहीं सकती क्या? नहीं, ऐसी बात नहीं है मम्मी जी, आप बिल्कुल पूछ सकती हैं। दरअसल एक औरत का केस आया है, उसे किसी ने बड़ी बेरहमी से मार दिया है। बस उसी केस की छानबीन बहुत तेजी से चल रही है। ओ अच्छा, ठीक है, जाओ कमरे में। और इस तरह माधुरी के भड़काने से कमला अब देविका से सवाल जवाब भी करने लगी थी। वहीं दूसरी ओर देविका अपने देवर पर नजर रख रही थी। वो अपने देवर को घर के बाहर बहुत समझाती कि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन उसका देवर तो मानने को राजी ही नहीं हो रहा था। देविका खुद से कहती है, क्या करूं देवर जी का, वो रोज जुआ खेलते हैं, कभी लोगों से लड़ाई करते हैं। एक दिन देविका सड़क किनारे रणवीर को बेहोश देखती है। वो बहुत नशे में था। तभी देविका को पता चलता है कि रणवीर अब ड्रग्स लेने लगा है। हे भगवान, अब क्या होगा? बस मेरी बहन का घर टूटने से बचा ले। अब इन्हें ना तो घर ले जा सकती न थाने। तभी देविका उसे जैसे तैसे करके गाड़ी की पिछली सीट पर सुला देती है और उसके होश में आने के बाद उसे घर ले जाती है, लेकिन किसी को कुछ नहीं बताती। कुछ महीने और ऐसे ही निकलते हैं और देविका परेशान थी। एक दिन, बेटा देविका, आज मेरी बेस्ट फ्रेंड का जन्मदिन है, उसने तुझे खास बुलाया है, बस आज की पार्टी में तू चली आना। पर मम्मी जी, हाँ हाँ मुझे पता है कि तुम्हारे पास बहुत काम है, लेकिन कुछ हमारे काम पर भी ध्यान दे दो, नौकरी तो यूं ही चलती रहेगी। हाँ, हम सबको भी थोड़ा इम्पोर्टेंस दे दिया करो बेटा। जी छोटी सासू माँ, मैं पूरी कोशिश करूंगी, मैं सर से बात करूंगी। ठीक है। देविका वहां से चली जाती है। कोई हाल नहीं है आजकल की बहुओं का।
बड़ा सरसर करती है, देखते हैं आती है कि नहीं आती।
शाम को कमला के साथ धीरेन्द्र, माधुरी और पूजा पार्टी में पहुंच जाते हैं, लेकिन अभी तक देविका नहीं गई थी। वहां कमला की कई सहेलियां थी। कमला की दोस्त मधुरिमा कहती है, अरे तुम्हारी सर्विस वाली बहू आएगी ना, हमने तो उसके बारे में बहुत सुना है, आज उसके जलवे देख ही लेते हैं। अरे देख लेना देख लेना, मेरी बहू वही करती है जो मैं कहती हूँ। लेकिन वो तो अपने काम में बिजी रहती होगी, है ना? तो तुझे भाव देती है क्या? <laughs> अरे वो तो मेरी उंगलियों पर नाचती है, समझी? आगे से ऐसा क्वेश्चन मत करना। अच्छा तो नौ बज गए हैं, केक काटने का समय हो गया है, कब तक आएगी तेरी बहू? आती ही होगी, ऑफिस से लौटने के बाद तुरंत यहीं पर आएगी, बोल रही थी। देविका के इंतजार में आधा घंटा बीत जाता है। अब तो खाना खाने का भी समय हो जाएगा, कब तक आएगी इंस्पेक्टर देविका? अरे आती ही होगी, डोंट वरी माय डियर. अरे भैया, अब तो रात ही हो जाएगी, अब तो हमें केक काटना ही होगा। इस तरह सारा फ़ंक्शन खत्म हो जाता है और रात के बारह बज जाते हैं, तब देविका वहाँ आती है। कमला की सारी सहेलियाँ हंसने लगती है और उसका मज़ाक भी उड़ाती है। क्या कमला, जब उसे टाइम पर आना नहीं था तो पहले बता देती, खामखा तेरी इंसल्ट हो गई। कमला गुस्से से देविका के पास आती है और उसका हाथ पकड़ती है और उसे गाड़ी के पास ले जाकर उसमें बिठा देती है। कमला, धीरेन्द्र, माधुरी, पूजा भी कार में बैठ गए थे। घर ले चलो जी। और कमला पूरे परिवार के साथ घर आ जाती है। Mummy ji I am sorry. चुप रहो। मम्मी जी, दीदी को माफ़ कर दीजिए। एकदम चुप। पूजा, तुम बीच में कुछ नहीं बोलोगी। मैंने सुबह तुमसे इतनी रिक्वेस्ट करी थी कि आज तुम किसी तरीके से भी पार्टी में आ जाना, लेकिन नहीं, तुमने फिर भी मेरी नहीं सुनी। तुमने तो आज सबके सामने मेरी नाक कटवा दी। जब आना ही नहीं था तो पहले ही बता देती। काम ही इतना था कि आते आते देर हो गई और ऊपर से रोड पर आज बहुत ट्रैफ़िक भी मिल रहा था।
हाँ बस तुम्हारे पास ही काम है और बाकी तो सब ऐसे ही बैठे हुए हैं। मेरे बेटे रणवीर को देखो, उसके ऑफ़िस में कितना काम होता है, उसे हमेशा आने में देरी हो जाती है, लेकिन वो भी आज पार्टी में आया था और फिर चला गया।
पापा जी।
तुम चुप रहो अभी।
पापा जी समझिए मेरी सिचुएशन को। चुप करो, बहुत हुआ। तुम्हें तो हमारी बेइज्जती करवाकर अब सुकून मिल रहा होगा ना। आज से हम तुमसे कहीं आने जाने को नहीं कहेंगे, ठीक है? करो सर्विस। घर आने पर भी देविका को बहुत खरी खोटी सुनाई जाती है, लेकिन राम देविका की ही साइड लेता है। इससे कमला चिढ़कर राम को भी डांटने लग जाती है। कुछ दिन बाद पूजा का बर्थडे था। Happy birthday Pooja. Thank you so much दीदी। तो आज का क्या प्लान है? जैसा आप कहें दीदी। और तभी रणवीर दौड़कर हाँफता हुआ घर आता है।
गड़बड़ हो गई Pooja, I am so sorry.
लेकिन हुआ क्या है? अरे मेरे बेटे को क्या हुआ?
माँ माँ वो वो।
अरे क्या हुआ? कुछ तो बोलिए।
आज मैं तुम्हारे लिए डायमंड का नेकलेस लेकर आ रहा था, लेकिन किसी ने रास्ते में उसे चुरा लिया।
लेकिन चुराने वाले को कैसे पता कि आपके बैग में डायमंड का नेकलेस रखा हुआ है? देविका की ये बात सुनकर रणवीर कुछ बोल नहीं पाता। चुप करो देविका, पागल हो गए हो क्या? तुम्हें क्या लगता है कि रणवीर झूठ बोल रहा है? भाई मेरा बेटा झूठ क्यों बोलेगा? माँ, मेरे कहने का वो मतलब नहीं था, मैं तो बस। तो कैसा मतलब था? आप चिंता मत करिए, मैं कोशिश करूँगी उस चोर को पकड़ने की। हाँ, बड़ी आई, मुझे पता है देवर जी झूठ बोल रहे हैं। अब करूँ भी तो क्या करूँ, कैसे सुधारूं? एक दिन पूजा मार्केट से सब्ज़ी खरीद के आ रही थी, तभी उसे माधुरी दिखती है। अरे छोटी माँ, आप यहाँ? पूजा को देखकर माधुरी की आवाज़ लड़खड़ाने लगती है। वो पूजा बेटा, वो मैं दीदी के लिए दवाई लेने आई थी, उनका सर दर्द कर रहा था। अच्छा तो चलिए अब एक साथ ही घर चलते हैं। इसके बाद दोनों घर जाते हैं। वहीं जब पूजा अपनी सासू माँ से उनके सर दर्द के बारे में पूछने जाती है, मम्मी जी आपका सर दर्द कैसा है अब? क्या? पर बेटा मेरे सर में तो कोई दर्द है ही नहीं, तुझे किसने कहा? किसी ने नहीं मम्मी जी। अच्छा तो छोटी माँ ने मुझे ये क्यों बोला कि सासू माँ का सर दर्द हो रहा है?
वहीं देविका फिर से उसी जगह पर जाती है जहाँ पर रणवीर नशा कर रहा था। देवर जी, आप अब सुधर जाइए। मुझे पता है कि आपने कोई भी डायमंड नेकलेस नहीं खरीदा था, यहाँ तक कि आपके अकाउंट में एक रुपया तक भी नहीं है।
ऐसा कुछ नहीं है।
मैं आप पर कई दिनों से नजर रख रही हूँ। मुझे सब पता है कि आप अपनी सेविंग से सारा खर्चा कर रहे थे। अब पैसा खत्म हो चुका है, तो अब आप लोगों से पैसा मांगते फिर रहे हैं।
भाभी, बकवास बंद करो, बहुत हो गया।
और रणवीर गुस्से में वहां से चला जाता है और रात को घर आता है। देविका, आज मेरा हलवा खाने का मन कर रहा है। थोड़ी देर पहले पूजा तुम्हारी बहुत तारीफ कर रही थी कि तुम हलवा बहुत अच्छा बनाती हो, तो चलो बना दो। लेकिन माँ जी, दी को ऑफिस से आए हुए सिर्फ आधा घंटा ही हुआ है। बनाना है तो बनाओ, वरना चुप रहो। मुझे कोई बहाना नहीं सुनना।
वही तो, रोज रोज कोई ना कोई बहाना तैयार ही रहता है।
अरे अरे रिलैक्स, गुस्सा मत करो आप सब, मैं बना देती हूँ अभी हलवा। तो जल्दी जाओ बनाओ। जी ठीक है। देविका किचन में जाती है। पूजा भी चुपके से पीछे से आती है, लेकिन माधुरी काफी चालाक थी, वो पीछे से इन दोनों को देख रही थी। दी मैं हेल्प कर देती हूँ, तू जा पूजा, मैं बना लूंगी। तू भी तो थक गई होगी ना? अरे दी, आप भी तो थक गई होंगी, आप चुपचाप खड़ी रहो, मैं बनाती हूँ। नहीं नहीं, मैं बनाती हूँ, बस तुम थोड़ी हेल्प कर देना बस, ठीक है? थोड़ी देर में हलवा बनने के बाद देविका सबके लिए हलवा ले जाती है। लीजिए मम्मी जी, हलवा तैयार है। अच्छा ये बताओ, हलवा तुमने बनाया है या तुम्हारी बहन ने? मैंने ही बनाया है। झूठ बोलती है देविका। नहीं माँ जी, मुझे नहीं खाना ये। माँ जी, हलवा मैंने ही बनाया है, आप ऐसा क्यों कह रही हैं? अच्छा, तो पूजा तुम्हारे साथ किचन में क्या कर रही थी? वो तो बस वैसे ही आई थी। मान गए तुमको देविका, तुम अपनी सास को बेवकूफ समझती हो ना, तभी तो ऐसी हरकतें करती हो। ऐसा नहीं है मम्मी जी, आप गलत सोच रही हो। तुमसे किसी ने पूछा? चुप रहो। मम्मी जी प्लीज ऐसा मत बोलिए। उस दिन राम घर पर नहीं था, वो ऑफिस ट्रिप से बाहर गया था। इसी वजह से सब उनको बहुत खरी खोटी सुनाती हैं। अगले दिन राम अचानक घर आता है और चिल्लाता है,
देविका, देविका,
क्या हुआ? आप चिल्ला क्यों रहे हैं?
देविका, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। तुम्हारा डीएसपी देवेंद्र चोपड़ा के साथ अफेयर चल रहा है।
ये आप कैसी बातें कर रहे हैं?
मुझे किसी अनजान नंबर से कॉल आई थी, उसने मुझे बताया ये सब।
लेकिन आप ऐसे ही किसी अनजान पर कैसे भरोसा कर सकते हैं? और ये झूठ है। तुम चुप रहो, तेरी बहन ने जरूर कुछ किया है, नहीं तो बिना चिंगारी के धुआं नहीं उठता। वाह देविका वाह, सर्विस वाली बहू होने का इतना भी फायदा मत उठाओ।
मुझे तो पता ही था कि ऐसा ही होगा। मेरे भाई की पत्नी ने भी ऐसा ही किया था।
आप लोग भगवान के लिए शांत हो जाइए प्लीज। शांति तो तूने छीन ही ली है सबकी।
राम भी इस बात से इतना परेशान था कि वो रोने लगता है। बेचारा मेरा बेटा, देखो तो क्या हालत कर दी है इसने।
राम के पास रोने के अलावा अब कोई चारा नहीं है। भुगतो, अब सबके सब भुगतो।
आप सही कहते हो जी, अब तो मुझे आपकी बातें बिल्कुल सही लग रही है। सर्विस वाली बहू लाकर तो मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी। हे भगवान! राम, प्लीज़ चुप हो जाइए, ऐसा कुछ नहीं है। वो मुझसे बहुत बड़े हैं और भला मैं ऐसा क्यों करूँगी? देविका और पूजा सबको समझाने की बहुत कोशिश करती हैं, लेकिन कोई भी उन दोनों की बातें नहीं मान रहा था और इस तरह उस दिन घर में बहुत बड़ा ड्रामा होता है।
बहुत हो गया, मुझे डाइवोर्स चाहिए।
नहीं राम, प्लीज़ ऐसा मत कहिए। हो सकता है कि कोई मेरे से दुश्मनी निकाल रहा हो। आप तो जानते ही हैं, मेरा काम ही ऐसा है कि मेरे कई दुश्मन बन ही जाते हैं।
Just shut up.
Please at least जब तक कुछ प्रूफ नहीं हो जाता तब तक तो कोई डिसीज़न मत लीजिए। मैं रिक्वेस्ट करती हूँ।
अच्छा, पर तुम कैसे प्रूफ करोगी?
आप मुझे वो नंबर दीजिए जिससे कॉल आई थी। मैं छानबीन करती हूँ। मैं उस आदमी को पकड़ कर लाऊँगी जिसने आपको कॉल किया था। तब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
ठीक है, दिया तुम्हें मौका।
देविका की ये बात सुनकर राम को थोड़ा सा चैन मिलता है और रात में सब शांति से सो जाते हैं। कमला अगले दिन सुबह देविका के पास जाती है। देविका, मुझे चालीस हज़ार रुपए चाहिए। मम्मी जी, चालीस हज़ार रुपए? मैंने कुछ दिन पहले ही तो आपको दस हज़ार दिए थे। वाह, अब कमा रही हो इतना तो फिर चालीस हज़ार देने में क्या हर्ज है? नहीं मम्मी जी, मैं आपको पैसे दे दूँगी, लेकिन बस मैं जानना चाह रही थी कि आपको किस काम के लिए चाहिए। देने हैं या नहीं, बस बता दो। देती हूँ माँ जी, शाम को एटीएम से निकलवा कर दे दूँगी। रात में देविका अपनी माँ को उस अनजान कॉलर वाली सारी बात बताती है। उस समय देविका बहुत रो रही थी, इसीलिए उसकी माँ उसे संभालती है और उसे बहुत समझाती है। कॉल पर, अब मैं क्या करूँ माँ, आप जानती है ना मैं ऐसा नहीं कर सकती। हाँ बेटा, अब तेरी शादी हो चुकी है, इसीलिए तुझे जो भी डिसीज़न लेना होगा चारों तरफ़ से सोच समझ कर लेना होगा। हम्म, ठीक है माँ। और मुझे पता है तू समझदार है, हिम्मत से काम ले, नहीं तो तू सोच तेरा और तेरे पति का क्या होगा। वो जो भी है जल्दी सामने आ जाएगा, देखना, सब्र रख। लेकिन माँ, गलती को सहना भी तो सही नहीं होता ना। हाँ बेटा, वो तो है, लेकिन जल्दी हिम्मत हार जाना ये भी तो सही नहीं है ना बेटा। बेटा तू कोशिश कर और हिम्मत रख, सब अच्छा होगा। ठीक है माँ। उनकी सारी बातें देविका के सौतेले पिता राजेश सुन रहे थे। ये सुनकर बहुत गुस्सा हो जाते हैं और उल्टा देविका को सुनाने के लिए राजेश फोन छीन लेता है।
देख, अब तेरी शादी हो चुकी है, इसलिए जो भी होता है तू संभाल लिया कर। हमेशा हर जगह तेरी माँ आकर तेरी मदद नहीं करेगी, समझी ना?
ये कैसी बातें कर रहे हैं? लाइए, फ़ोन मुझे दीजिए। तभी देविका कॉल कट कर देती है। चार दिन और ऐसे ही परेशानी में निकल जाते हैं। उस दिन देविका काम से थोड़ा जल्दी घर आ जाती है तो देखती है कि कमला काफ़ी परेशान है और एक प्रॉपर्टी का पेपर रणवीर को दे रही है। ये क्या है मम्मी जी? वो दीदी रणवीर जी एक बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं। उसके लिए उन्हें कुछ लाख रुपयों की ज़रूरत है तो माँ जी उन्हें रामपुर वाली ज़मीन के पेपर दे रही है आगे बेचने के लिए। लेकिन देविका समझ जाती है कि ये झूठ है और रणवीर ड्रग्स के लिए पैसे ले रहा है। अच्छा तो कौन सा बिज़नेस करना है आपको देवर जी?
आ, वो शूज़ का बिज़नेस है कोई।
तो आप अकेले ही ये बिज़नेस करेंगे या कोई साथ में भी है आपके?
वो आ, है ना मेरे दो तीन दोस्त हैं मेरे साथ।
दो या तीन?
अरे भाभी आप बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करती हो। ये घर है आपका पुलिस स्टेशन नहीं। <laughs>
अरे तुझे देरी हो रही होगी बेटा, तू जा यहाँ से। तेरी भाभी की तो आदत ही है सवाल जवाब करते रहना। रात को वही हुआ जो देविका ने सोचा था। रणवीर ड्रग्स लेकर दोस्तों के साथ मज़े कर रहा था। तभी देविका उसके पास पहुँच जाती है। मुझे पता था देवर जी कि आप यहीं पर होंगे। मैंने आपको बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन आपने मेरी बिल्कुल भी न सुनी। अब समय आ गया है कि आपकी सच्चाई परिवार वालों के सामने लाई जाए।
जो करना है कर लो। चल हट।
मैं आपकी वजह से अपनी बहन की ज़िंदगी बर्बाद होते हुए नहीं देख सकती। बस अब।
I don't care तुम्हें जो करना है कर लो। निकल अब।
रणवीर की ऐसी हरकतें देखकर देविका बहुत हैरान हो जाती है। देविका घर पहुंचकर सभी को रणवीर के बारे में बता देती है। उसकी ऐसी बातें सुनकर सभी लोग बिल्कुल भौचक्के रह जाते हैं। ए देविका, अपनी बकवास बंद कर दे, समझी? एक शब्द और बोली ना मेरे रणवीर के बारे में तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मुझे पता था मम्मी जी कि आपको मेरी बातों पर यकीन नहीं होगा, इसीलिए मैं सारे सबूत लेकर आई हूँ। ये देखिए, इसके बाद वो सभी को रणवीर की कुछ फ़ोटोज़ दिखाती है, जिसमें रणवीर नशे कर रहा था। दीदी, क्या ये सच है? हाँ पूजा, ये सब सच है। मैंने देवर जी को समझाने की बहुत कोशिश की, मुझसे जितना हो सका मैंने किया, लेकिन अब ये मेरे हाथ में नहीं रहा है। अब आप लोगों को ही कुछ करना होगा मम्मी जी।
हे भगवान, ये सब क्या हो गया?
अरे भैया, आप चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। हम सब पूरी कोशिश करेंगे, पर ये ऐसी गंदी संगत में कैसे पड़ गया आखिर?
ये बहुत खतरे वाली बात हो गई है अब।
थोड़ी देर में रणवीर भी घर आ जाता है। वो नशे की हालत में था तो सभी लोग उसे समझाने की बहुत कोशिश करते हैं।
अरे आप चिंता मत करो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
आप भला कहाँ ठीक हैं? आप तो कोई काम नहीं करते, अब बस नशे में पड़ गए हैं।
अरे तुम चिंता मत करो, मैंने कहा ना मैं बिज़नेस करूँगा, बस बात खत्म।
आपने बिज़नेस करने के लिए जो पैसे लिए थे, वो कहाँ हैं?
वो आ, मैं दे चुका हूँ आधा पैसा बिज़नेस के लिए।
उस चीज़ का कोई प्रूफ है या कोई डॉक्यूमेंट तो होंगे ना?
रणवीर इस बात का जवाब नहीं दे पाता है और गुस्सा करने लगता है। मुझे पता था कि आपने उन पैसों का इस्तेमाल ड्रग्स खरीदने के लिए किया होगा या अपने कर्ज चुकाने के लिए ही खत्म कर दिए होंगे। मैं मेरे बेटे का ये हाल नहीं देख सकती।
कुछ तो करना होगा। कुछ नहीं करना, चुपचाप इसे रिहेबिलिटेशन में भेजो बस। मैं नहीं जाऊंगा, वो जेल से कम नहीं है।
मैं देवर जी को एडमिट करवाने की डेट ले लूंगी।
तुम रहने दो, ये काम मैं कर लूंगा। दस पंद्रह दिन बाद की डेट मिल जाएगी। हाँ देविका, हर जगह तुम लीडर मत बना करो।
वहीं रणवीर बार बार मना करता है, पर उसकी बात कोई नहीं मानता और काफी चर्चा होने के बाद रणवीर को रिहेबिलिटेशन सेंटर भेजने का निर्णय लिया जाता है। रात के वक्त राम और देविका अपने रूम में थे। देविका खीर लेकर आई थी। राम, ये खीर खा लीजिए।
अभी मैंने खाना खाया है, इसलिए मैं नहीं खाऊंगा।
अरे कोई बात नहीं, मीठा तो खा लीजिए, खाना पच जाएगा।
मेरा बिल्कुल भी मन नहीं है, प्लीज इसे वापस ले जाओ।
प्लीज राम।
मेरे ना का मतलब ना होता है देविका, इतना तो तुम अब तक समझ ही गई होगी।
राम के ऐसे व्यवहार से देविका मायूस हो जाती है। ठीक है, मैं वापस ले जाती हूँ, I am sorry.
हाँ जाओ, वापस ले जाओ।
और इसके बाद देविका किचन में जाकर बहुत रोती है। उस अजनबी की एक कॉल के कारण दोनों के रिश्ते में दरार आ गई थी। कुछ दिन बाद, बेटा राम, तेरी पत्नी तो उस दिन बहुत कह रही थी कि उस अनजान आदमी को पकड़ लेगी, लेकिन क्या हुआ, अभी तक पकड़ा ही नहीं गया। अरे दीदी समझा करो, जब कोई अनजान आदमी होगा तभी तो पकड़ा जाएगा ना।
पता नहीं, लेकिन जब से देविका की यहाँ शादी हुई है तब से हमारी जिंदगी एकदम नरक बन गई है। रोज कुछ ना कुछ ड्रामा होता है।
सही बात है, अभी सुबह भी वो अपने सर से बात कर रही थी, मैं सुन रही थी, मुझे तो गड़बड़ लगती है।
अच्छा, क्या बात की?
अब बेटा मैं क्या बताऊं, ऐसी बातें शोभा नहीं देती मुंह से बोलना, तू समझ ही जा। और इस तरह से वो सब बहुत सी गलत बातें बोलकर राम के कान भरते हैं। दो दिन बाद राम का जन्मदिन था। मम्मी जी, आज राम का जन्मदिन है, तो चलिए कुछ प्लान करते हैं। कैसा प्लान? वो शाम को हम उन्हें सरप्राइज देंगे। मैं सारा सामान ले आऊंगी और तैयारी करूंगी, केक भी मैं बनाऊंगी। हाँ दीदी, ये बिल्कुल ठीक रहेगा, जीजाजी भी बहुत खुश हो जाएंगे। आज तो घर में फिर से ड्रामा होने वाला है, देखती जा बस। <laughs> हाँ हाँ, दे देना सरप्राइज, जैसा तुम चाहो। शाम के करीब सात बज जाते हैं और बर्थडे की लगभग सारी तैयारियां हो चुकी होती है। अरे पूजा कहाँ गई? कमरे में होगी शायद। और पूजा को ढूंढते हुए देविका उसके कमरे में चली जाती है। तब वो देखती है कि रणवीर उससे बदतमीजी से बात कर रहा है।
तेरी बहन की वजह से पूरे घर वालों के सामने उस दिन मेरी कितनी बेइज्जती हुई है, और तू चाहती है कि मैं तुझसे प्यार से बात करूं।
रणवीर जी प्लीज, आज के दिन ऐसा मत करिए। आपको कुछ दिनों से न जाने क्या हो गया है, आप इतने कैसे बदल गए हैं।
जाके अपनी दीदी से पूछिए सब।
पूजा को धक्का देकर वो कमरे से बाहर जाता है और देविका को देख लेता है। देविका उसे गुस्से से देखती है, लेकिन कुछ कहती नहीं। दी आप, तूने मुझसे इतने दिनों से ये क्यों छुपा के रखा था कि रणवीर तेरे से अच्छे से बात नहीं करता? बस ऐसी दीदी, वैसे भी आप इतनी परेशान रहती हैं, इसीलिए मैंने नहीं बताया। पूजा, तू मेरी छोटी बहन है और तेरी सेफ्टी रखना मेरी ड्यूटी है। अगर तू मुझे नहीं बताएगी तो किसे बताएगी? पर तू चिंता मत कर, जल्द ही रणवीर ठीक हो जाएगा। हाँ दीदी, दोनों बहनें क्या बातें कर रही हो? जल्दी बाहर आओ, राम आने वाला है। जी मम्मी जी आ रहे हैं। तो सब इकट्ठा हो जाते हैं और दस मिनट के बाद राम आ जाता है। सभी लोग एक साथ सरप्राइज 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 सरप्राइज। तो सब उसे बर्थडे विश करते हैं। राम केक काटता है और सबसे पहले अपनी माँ को खिलाता है। हे भगवान, ये कैसा केक बनाया है? चीनी की जगह तूने तो नमक ही मिला दिया है। बेवकूफ। अरे दीदी, ऐसा तो होगा ही, बेमन से बनाएगी तो अच्छा थोड़ी ना बनेगा। जबकि तुमको पता था कि बर्थडे पर केक ही सबसे इम्पोर्टेंट होता है और तुमने केक ही बर्बाद कर दिया। वो मम्मी जी, मैंने तो चीनी ही मिलाई थी। अरे तो क्या नमक मैंने मिला दिया था या फिर मेरी बहन ने मिला दिया था? कहने का क्या मतलब है तेरा? नहीं मम्मी जी, दीदी का ये मतलब नहीं था। अपनी दीदी का साथ देना बंद कर दे, समझी?
मैं बहुत थक गया हूँ, मैं अब जा रहा हूँ आराम करने।
लेकिन खाना तो खा लो।
नहीं, मुझे भूख नहीं है, मुझे बहुत थकान लग रही है।
और राम नाराजगी के साथ अपने कमरे में चला जाता है। वाह भाई, कैसा कड़वा सरप्राइज दिया है, इससे अच्छा तो कुछ ना करती।
खामखा मेरे बेटे का भी मूड खराब कर दिया इसने तो।
चलो जी। और सब लोग गुस्से से अपने अपने कमरे में चले जाते हैं। देविका को बहुत बुरा लग रहा था। दी परेशान मत होइए, सब ठीक हो जाएगा। हम्म, तू भी आराम कर ले। कुछ दिन बाद रणवीर के रिहेबिलिएशन सेंटर जाने की डेट आ गई थी। उसी दिन रणवीर फूट फूट कर रोने लगता है और अपने माँ बाप को खूब समझाता है।
माँ प्लीज मेरा इलाज घर से ही करवाओ, मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि मैं कोई गड़बड़ी नहीं करूंगा।
बेटा, ऐसे रोएगा तो कैसे भेजूंगी मैं? आप सब इनकी बात मत सुनो, इनका जाना जरूरी है। लेकिन रणवीर रोते रोते सबसे माफी मांगता है और देविका सभी को समझाती है कि उसे वहां भेजना जरूरी है। लेकिन अब कोई देविका की बात नहीं मानता। अरे तुझे क्या पता एक माँ और बेटे के अलग होने का दुख? कहना आसान है मगर करना आसान नहीं है। लेकिन छोटी माँ, अरे चुप कर जा तू, इस घर में तेरा कहा नहीं चलेगा, मेरा चलेगा, समझी? मेरा बेटा यहीं रहेगा और इसका इलाज यहीं पर घर पर होगा। अगले दिन देविका और पूजा अपने माँ बाप को मिलने के लिए मायके गई थी और ससुराल आकर जब पूजा अपनी अलमारी खोलती है तो देखती है उसका सारा सोना वहाँ से गायब है। वो घबराकर सभी को वहाँ बुला लेती है। अरे बेवकूफ, कहीं अपना सारा सोना घर पर तो नहीं छोड़कर आ गई? मायका भर रही हो क्या कहीं? नहीं मम्मी जी, मुझे अच्छे से याद है, वो काफी बड़ा ज्वेलरी बॉक्स था, उसी में सारी ज्वेलरी रखी थी। हाँ मम्मी जी, मैंने पूजा को खुद अपनी आंखों से अपना ज्वेलरी बॉक्स रखते हुए देखा था। अच्छा जी, तो इसका मतलब ये है कि सारी ज्वेलरी हम लोगों ने खा ली है, है ना?
क्यों? नहीं छोटी माँ, ये नहीं कह रहे हम।
हाँ हाँ हम तो सब तुम्हें चोरी दिखते हैं, बस अब यही सुनना बाकी रह गया था।
पापा जी, हमारे कहने का ये मतलब नहीं था, सच।
वो तो मुझे पता है कि तुम दोनों का क्या मतलब होता है हमेशा।
और इसके बाद तीनों मिलकर दोनों को बहुत खरी खोटी सुनाते हैं। अगले दिन देविका रोज से जल्दी घर पहुंच जाती है। उस समय माधुरी और कमला किसी बात पर चर्चा कर रहे थे। तभी वो उनकी बातें सुनने के लिए छुपकर खड़ी हो जाती है। देख, तेरे जीजाजी उस आदमी को अच्छे से जानते हैं, तब भी तू न जाने क्यों बार बार उससे मिलने जाती है। अरे दीदी कभी कभी जो दुनिया कहती है वैसा नहीं होता है। मुझे नहीं पता, बस तू आज के बाद उस आदमी से नहीं मिलेगी। तुझे पता है ना कि तेरा पहला पति कैसा निकला, उस पर भी तूने बहुत भरोसा किया था, ये मत भूल। उनकी बातों से देविका को पता चलता है कि माधुरी का उसके पहले पति से तलाक हुआ था और वो अब किसी और आदमी को पसंद करती है। देविका उनकी बातें सुनने के बाद अंदर आ जाती है तो माधुरी चुप हो जाती है। क्या हुआ, उस अनजान आदमी का पता चला क्या? हाँ, क्या हुआ उसका? कितने दिन हो गए? समझ लीजिए कि पकड़ा ही गया बस। हमें एक बेहतरीन सबूत मिला है, उसको तो मैं नहीं छोड़ूंगी अब। अच्छा? हाँ छोटी माँ। माधुरी और कमला सोचने लग जाते हैं कि क्या देविका सच बोल रही है या नहीं। खैर, अगली सुबह पूजा अपनी बहन से बात कर रही थी। पता है दीदी, आजकल मुझे छोटी माँ बाजार में मिलती है कई बार, और हर बार एक ही जगह पर, और पूछने पर कुछ बताती भी नहीं। अच्छा, किस जगह पर बताओ तो? हाँ, मैं आपको एड्रेस मैसेज कर देती हूँ। पूजा उसे एड्रेस दे देती है और उसी दिन देविका छानबीन करती है और पूजा के बताए हुए एड्रेस पर जाती है तो उसे वहाँ से बहुत कुछ पता चलता है। देविका खुद से सोचती है, ऐसे कुछ नहीं होगा, मुझे प्रूफ चाहिए होगा, तभी कुछ होगा। बाई चांस माधुरी वहाँ देविका को देख लेती है और उसकी नजरों से बच जाती है। माधुरी गुस्से में कमला के कान भर देती है। दोनों बहनें मिलकर पूजा और देविका के साथ बहुत गंदा व्यवहार करती है। देविका और पूजा इन सब परेशानियों से थक चुकी थी। दी, ये सब क्या हो गया? मम्मी जी और छोटी माँ हर वक्त नाराज रहती हैं। चिंता मत कर, मैं कुछ सोचती हूँ इस बारे में। तभी एक दिन माधुरी और कमला बाजार में थे और अचानक एक मास्क पहना हुआ आदमी माधुरी की सोने की चेन खींचने लगता है। बचाओ बचाओ, अरे चोर चोर, छोड़ छोड़, अरे कोई तो बचाओ, चोर चोर। वही कमला माधुरी को बचाने की कोशिश करती है। तभी कुछ आसपास के लोग उसे बचाने आते हैं। चोर डर जाता है और दोनों को धक्का देकर भाग जाता है, जिससे दोनों नीचे गिर जाती हैं और उनको चोटें भी लग जाती है। शाम को देविका घर पहुंचती है तो देखती है कि दोनों को चोटें लगी है। अरे मम्मी जी, छोटी माँ, ये क्या हुआ? चुप कर, ये सब तेरी वजह से हुआ है। छोटी माँ, पर दीदी ने क्या किया है? इसके इतने दुश्मन है ना, उन्हीं में से किसी ने किया होगा। सोचा था सर्विस वाली बहू आएगी तो अच्छा होगा, उल्टा सब बर्बाद ही हो रहा है। लेकिन ये जरूरी तो नहीं, हो सकता है कि वो चोर आपका कोई पुराना दुश्मन हो।
हम शरीफ खानदान से हैं, हमारे कोई दुश्मन नहीं है, समझी ना?
हे भगवान, आज तो मैं मर ही जाती। मेरी बहन बेचारी, उसकी जान भी खतरे में थी। शुक्र है ज़िंदा है हम। वही तो दीदी, मुझे अपनी परवाह नहीं, लेकिन मुझे तुम्हारी परवाह है। बस तुम ठीक रहो। मम्मी जी, आप चिंता ना करो, दीदी उसे पकड़ लेंगी। हाँ मम्मी जी, तू बस यहाँ से चली जा, शायद तभी ठीक हो जाए सब कुछ। हो सकता है अपने प्रेमी से ना मिल पा रही हो तो बददुआ दे रही हो हमें। माधुरी और कमला उसे खूब सुनाती है और बोलने की लिमिट क्रॉस कर देती है और देविका को गुस्सा आ जाता है। छोटी माँ, अब बहुत हो गया। मैंने बहुत कोशिश की थी सब कुछ ठीक करने की। इतने महीनों से मैं ये सब कुछ देख सुन रही हूँ, लेकिन आप लोग तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहे हो। अरे दीदी, देखो तो देखो कैसे ज़ुबान चल रही है इसकी, एकदम कैंची की तरह। पागल हो गई है क्या तू? चुप कर जा। मम्मी जी, अब बस, और नहीं, मैं अब इस घर में तभी आऊँगी जब मुझे उस अनजान आदमी के बारे में पता चलेगा।
हाँ हाँ चली जा चली जा।
तो दीदी मुझे भी आनी रहना, मैं भी आपके साथ चलूँगी, क्योंकि जहाँ पर आपका बार बार अपमान हो रहा है मैं वहाँ पर कैसे रह सकती हूँ? दोनों की दोनों यहाँ से जल्दी चली जाओ, वरना धक्के मारकर भगा दूँगी। और इतना सुनने के बाद देविका और पूजा अपना सामान पैक करके अपने मायके चली जाती है। वहीं कुछ ही दिनों बाद देविका को उस चोर के बारे में पता चल जाता है, जो सोने की चेन खींचने का प्रयास कर रहा था। पकड़ में आ गया वो चोर। दीदी, कौन है वो चोर? वो वही आदमी है जिसको छोटी माँ पसंद करती है। हे भगवान, इसका मतलब तो हाँ पूजा, इसका मतलब ये है कि छोटी माँ हमारे परिवार में बहुत बड़ा खेल खेल रही है। बस मुझे ये जानना है कि आखिर क्यों वो आदमी कई दिनों से कहीं फरार है। हे भगवान, यकीन नहीं होता छोटी माँ ऐसी है। मैं जल्द ही उनका पर्दाफाश कर दूँगी। बस मुझे कुछ पक्के सबूत चाहिए, क्योंकि बिना सबूत के तो सासू माँ मानने वाली नहीं है। हाँ, मुझे तो यकीन नहीं होता कि अपनी बहन के कारण उन्होंने हम दोनों की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। देख बेटा, तेरी सासू माँ भोली है, वो तो माधुरी की वजह से ऐसा कर रही है। बस मैं चाहती हूँ कि उनके सामने सच्चाई जल्द से जल्द आ जाए। हाँ माँ, कर दूँगी मैं सब ठीक। कुछ वक्त बाद अचानक से कमला के घर में बार बार पैसे चोरी होने लगते हैं। यहाँ तक कि कमला के सारे जेवर भी चोरी हो गए थे। मुझे पता है रणवीर कि तूने ही ये सब कुछ किया है।
नहीं नहीं, मैंने नहीं किया।
रणवीर बार बार मना करता है और बहस होने लग जाती है और तभी वहाँ पर धीरेन्द्र आ जाता है।
अगर तूने चोरी नहीं किया तो क्या मैंने चोरी की है या तेरी मौसी ने चोरी किया है? इससे अच्छा तो इसको वहीं पर भेज देते। चुप हो जाइए, आज तक आप दोनों ने मुझे दिया ही क्या है? आप तो हमेशा से बड़े भैया को ही अच्छा मानते आए हैं, मुझे तो कभी प्यार मिला ही नहीं। बस इसीलिए इसीलिए मैं नशा करता हूँ, समझे?
तभी वहाँ राम भी आ जाता है और वो भी ये सुन लेता है।
रणवीर, तू ये कैसी बातें कर रहा है? अरे आप तो चुप ही रहिए, होश में आ जा। मेरा दिमाग अभी बहुत खराब है, इसीलिए चिल्लाइए मत, वरना अगर मैं चिल्लाऊँगा ना तो अच्छा नहीं होगा।
बेटा, यकीन नहीं होता कि तू अपने मन में क्या क्या छुपा कर बैठा था।
अरे माँ, आप तो सबसे बड़ी खिलाड़ी हैं, मैंने तो देविका को पसंद किया था, लेकिन आपने तो भैया की शादी उससे करवा दी और मजबूरी में मुझे पूजा के साथ रहना पड़ा, लेकिन अब मुझसे नाटक नहीं होता।
ये सुनकर कमला और धीरेन्द्र की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वहीं रणवीर किसी की बातें नहीं सुन रहा था और मरने की धमकी देकर घर से दो लाख रुपए लेकर चला जाता है। कुछ दिन बाद देविका उस कॉल करने वाले आदमी को लेकर अपने ससुराल आती है, लेकिन वो दरवाजे की चौखट पर ही खड़ी रहती है। राम, मम्मी जी, आइए जरा, ये आदमी पकड़ा गया है, ये वही है जिसने कॉल किया था। सब बाहर आते हैं। इसको कॉल करने के लिए पैसे दिए गए थे, लेकिन जिसने पैसे दिए थे उसका चेहरा इसने नहीं देखा है।
देविका माफ कर दो मुझे, बहुत बड़ी भूल हो गई मुझसे। आओ घर वापस आओ।
कमला और माधुरी इन दोनों की बातें सुन रही थी, लेकिन कुछ बोलती नहीं। नहीं राम, अब इस घर में मैं नहीं आ सकती, मुझे माफ कर दीजिए। राम बहुत मनाता है, लेकिन देविका नहीं मानती और चोर को लेकर वहां से चली जाती है। तीन महीने बाद रात के बारह बज रहे थे, घर में कोई नहीं था। उस दिन कमला और धीरेन्द्र भी किसी काम से शहर से बाहर किसी रिश्तेदार के घर गए थे। तभी रणबीर चुपके से पैसों की चोरी करने के लिए राम के कमरे में जाता है।
ओहो, कितना अंधेरा है।
अचानक उसका पैर किसी चीज में अटक जाता है और वो लड़खड़ाकर नीचे गिर जाता है।
अरे यार बच गया। भैया का पर्स कहाँ है? ये गीला गीला क्या है?
मोबाइल की टॉर्च से देखता है तो उसे जमीन पर खून पड़ा दिखाई देता है। रणवीर डर जाता है और तभी दरवाजा खुल जाता है और लाइट्स ऑन हो जाती है। लाइट ऑन करने के साथ ही माधुरी जोर से चिल्लाती है, ये तूने क्या कर दिया रणवीर? पैसों के चक्कर में तूने अपने भाई को मार डाला।
नहीं, मैंने कुछ नहीं किया।
और माधुरी उसे कई थप्पड़ मारती है और अचानक वो जोर जोर से हंसने लग जाती है।
मौसी जी मैंने कुछ नहीं किया, जब मैं आया तो।
अरे बस कर बेटा, तू क्यों परेशान हो रहा है? मुझे पता है कि तूने इसका कत्ल नहीं किया है, इसका कत्ल तो मैंने करवाया है।
लेकिन ऐसा क्यों?
मैं अपनी बहन के घर को बर्बाद करना चाहती थी, क्योंकि उसकी वजह से ही मेरा पहला प्यार मुझे छोड़कर चला गया और अब जब मुझे नया प्यार मिला था तो उसके लिए भी वो मना कर रही थी।
क्या?
हाँ, मैं तो बैठकर ऐशो आराम करती और पति और बच्चों का सुख ले रही थी और उसने मुझे ऐसे ही छोड़ दिया। हाँ, बचपन से ही उसे माँ बाप का प्यार भी ज्यादा ही मिला है।
नहीं मौसी जी, आप ऐसी नहीं हैं।
तभी रणवीर को फंसाने के लिए वो पुलिस को कॉल करती है और कुछ ही देर में पुलिस आ जाती है। मैंने ही आपको बुलाया था, गिरफ्तार कर लीजिए रणवीर को। तभी कमला, धीरेन्द्र और देविका पूजा के साथ उनका परिवार भी वहां पहुंच जाता है और राम भी खड़ा हो जाता है और माधुरी की आंखें फटी की फटी रह जाती है। तभी देविका वहां माधुरी के प्रेमी को ले आती है। राम, तू जिंदा है? जी हाँ, अब तो आपका पर्दाफाश हो चुका है।
यही है ना जो राम का मर्डर करने वाला था? ये सब हमारे प्लान का हिस्सा था। दरअसल माधुरी का प्लान था कि उसका प्रेमी कमरे की खिड़की से आकर राम को कमरे में घुसकर मार देगा और तब रणवीर घर आएगा तो उसे फंसा दिया जाएगा। इसके साथ ही माधुरी रणवीर को ड्रग्स लेने के लिए उकसाती थी और उसी ने ही बताया कि राम के पर्स में बहुत सारे पैसे हैं, इसीलिए वो आज राम के कमरे में गया था। सभी को अपनी अपनी गलती का एहसास होता है और वे देविका से माफ़ी मांगते हैं। वहीं रणवीर को रिहेबिलिएशन सेंटर भेज दिया जाता है और माधुरी के साथ उसके प्रेमी को गिरफ़्तार कर लिया जाता है।